जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी Daily Current Affairs की क्लास पर। 25 मई 2023 के इंपॉर्टेंट Daily Current Affairs को आप लोगों के लिए यहां पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आइए देखते हैं आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। भारत ताइक्वांडो के अध्यक्ष हाल ही में कौन बने? Who has become the president of India of taekwondo? तो फ्रेंड्स आपको नाम याद रखना है, इनका नाम क्या है आपसे पूछा जा सकता है। तो यहां पर देखिए ये है नामदेव शिरगांवकर। क्या नाम है इनका? नामदेव शिरगांवकर, जो कि भारत के ताइक्वांडो के अध्यक्ष बने हैं, ये पूछा जा सकता है। यहां पर आपको अन्य ऑप्शंस भी दिख रहे हैं, इसे भी हम डिस्कस करते हैं। तो देखिए अगर आपसे पूछा जाए कि भावेश गुप्ता क्या बने हैं, तो हाल ही में पेटीएम के सीओओ के रूप में ये नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए। रवनीत कौर की बात करें तो इन्हें सीसीआई का अध्यक्ष बनाया गया है। यूपीएससी के चेयरमैन पहले से थे मनोज सोनी, अब इन्हें इन्होंने शपथ ली है, ओथ ली है। दोस्तों अब हम बात करेंगे नामदेव शिरगांवकर की। इमेज में आप देख पा रहे हैं नामदेव शिरगांवकर को। ये भारत ताइक्वांडो के कार्यकारी समिति के अध्यक्ष चुने गए, वो भी निर्विरोध, इनका किसी ने विरोध नहीं किया है। इनकी बात करें तो इनके पास ब्लैक बेल्ट है। नामदेव शिरगांवकर ताइक्वांडो में ब्लैक बेल्ट है। यहां पे हम बात करेंगे ताइक्वांडो की। ताइक्वांडो क्या है? तो ताइक्वांडो मार्शल आर्ट का एक फॉर्म है और ये कोरियाई का रूप है, यानी कोरिया से आया हुआ है, कोरिया से इजाद हुआ है। ताइक्वांडो का मीनिंग क्या होता है? तो इसका मतलब होता है लात मारना और मुक्के मारने का तरीका, इसे हम ताइक्वांडो कहते हैं। क्लियर है दोस्तों? यहां पे परीक्षा संजीवनी ले लीजिए। हाल ही में हुई नियुक्तियों को हम यहां पर डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपसे पूछा जाए कोलकाता के एसएमपी बंदरगाह के नए चेयरमैन कौन बने, तो इनका नाम है रथेंद्र रमन। क्या नाम है? रथेंद्र रमन। अगर आपसे पूछा जाए कि हाल ही में अजय बांगा को क्या बनाया गया है, तो अजय बांगा को वर्ल्ड बैंक का अध्यक्ष बनाया गया है, जो किसके हैं? भारतीय मूल के हैं। आपको यह बात याद रखनी है। आप सभी देख रहे हैं 25 मई 2023 के इंपॉर्टेंट Daily Current Affairs और मैं हूं आप सभी का Raja Gupta. लगातार 541 दिनों से आपको Daily Current Affairs पढ़ा रहा हूं। आपको इस क्लास में Daily Current Affairs का टेस्ट मिलेगा, ट्रिक्स मिलेगी, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में क्लास मिलेगी, ल्यूसेंट स्पेशल स्टैटिक जीके मिलेगा। भारत के हर एग्जाम को फोकस करके current affairs बनाया गया है। मंथली current affairs हो, ट्रेंडिंग current affairs हो, topic wise current affairs, state current affairs, current affairs आपके लिए वन स्टॉप सोल्यूशन मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं। भारत के हर एग्जाम को फोकस करते हुए ये current affairs तैयार किया जाता है। आप इतने सारे एग्जाम देख पा रहे हैं।
आप सभी के लिए मोटिवेशन लाइन, जिंदगी की कठिनाइयों से भाग जाना आसान होता है, जिंदगी की कठिनाइयों से भाग जाना आसान होता है, जिंदगी में हर पहलू इम्तिहान होता है। डरने वालों को, डरने वालों को नहीं मिलता कुछ जिंदगी में, जो डरते रहते हैं ना उनको कुछ नहीं मिलता, और लड़ने वालों के कदम में पूरा जहान होता है, पूरा जहान होता है। तो दोस्तों मैं भी लड़ते लड़ते यहां पर आया हूं और मुझे पता है आप सभी एक दिन बहुत सफल होने वाले हैं। मैं पहले से आप लोगों को शुभकामनाएं दे रहा हूं, मेहनत करते रहिए और आगे बढ़िए। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू, किस मंत्रालय ने दो हिंदी पुरस्कारों को समाप्त करने की घोषणा की है? Which ministry has announced the abolition of two Hindi awards? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है संस्कृति मंत्रालय। हाल ही में संस्कृति मंत्रालय, माफ कीजिएगा, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, शिक्षा मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय ने फैसला किया है कि हिंदी पुरस्कारों को समाप्त किया जाएगा। अब आपके दिमाग में सवाल उठ रहा होगा, सर ये दो हिंदी पुरस्कार कौन से हैं जिसे समाप्त किया जा रहा है? तो दो हिंदी पुरस्कार है, पहला शिक्षा पुरस्कार है और दूसरा है हिंदीतर भाषी हिंदी पुरस्कार। तो ये दो पुरस्कार हैं जो कि केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के द्वारा दिए जाते हैं। अब बात मैंने यहाँ पे एजुकेशन मिनिस्ट्री की की है, तो आपको यह भी याद रखना है कि इसके मिनिस्टर कौन है। ये है धर्मेंद्र प्रधान। ये आपसे पूछा जा सकता है। इन दोनों पुरस्कारों को बंद करने का फैसला किया गया है। यहां पर हम बात करें तो 1992 में इन पुरस्कारों की शुरुआत की गई थी केंद्र सरकार के द्वारा हिंदी में मौलिक लेखन को प्रमोट करने के लिए शिक्षा पुरस्कार की शुरुआत की गई और गैर हिंदी भाषी क्षेत्रों लेखकों के लिए हिंदी में लेखन को बढ़ावा देने के लिए हिंदीतर भाषा हिंदी लेखा पुरस्कार शुरू किया गया था। इस पुरस्कार में एक लाख रुपए उन्नीस पुरस्कार दिए जाते थे हर साल, पर अब कुछ भी नहीं मिलेगा क्योंकि बंद हो गया है। मैं आपको बस इसकी डिटेल्स बता रहा हूं। यहां पे हम बात करेंगे साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 की, जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे तो साहित्य अकादमी पुरस्कार 24 भाषाओं में दिया जाता है, लेकिन मैं आपको यहां दो बहुत ही इंपॉर्टेंट बताऊंगा। सबसे पहले अंग्रेजी में यानी इंग्लिश में किसे मिला? अनुराधा रॉय को मिला है। इनका उपन्यास है all the life we never lived. Hindi में बद्री नारायण को मिला कविता संग्रह तुमड़ी के शब्द के लिए। साहित्य अकादमी पुरस्कार 1954 में स्थापित हुआ, उन्नीस सौ चौवन में यह स्थापित हुआ है साहित्य अकादमी पुरस्कार। आपको यह बात याद रखनी है, पूछा जा सकता है। अब हम यहां पे हम बात करेंगे ज्ञानपीठ पुरस्कार। साहित्य के क्षेत्र में दूसरा बड़ा पुरस्कार है ज्ञानपीठ पुरस्कार। तो देखिए 2021 में 57 नंबर का ये जो पुरस्कार है ये दामोदर मौजो को मिला। किसको मिला? दामोदर मौजो को मिला। और अगर आपसे पूछा जाए 2020 छप्पनवा असमिया कवि नीलमणि फूकन को मिला है। तो ये दोनों पुरस्कार आपको याद रखने हैं।
आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री आप सभी के स्क्रीन पर। भारतीय राष्ट्रीय मंडल दिवस कब मनाया जाता है? When is Indian Commonwealth Day celebrated? तो आपको याद रखना है 24 मई को मनाया जाता है भारतीय राष्ट्रीय मंडल दिवस। कब मनाया जाता है? 24 मई को मनाया जाता है। अब आइए इसकी पूरी डिटेल को समझते हैं, क्यों मनाया जाता है, कब से मनाया जा रहा है। उसके पहले मैं आपको सारे ऑप्शन समझा देता हूं, ऑप्शन को भी यहां पे डिस्क्राइब करेंगे। तो देखिए, कल मैंने गलती से आपको विश्व कछुआ दिवस 21 मई बताया था, फिर मैंने कमेंट बॉक्स पे पिन किया था। तो वर्ल्ड टर्टल डे 23 मई को मनाया जाता है। इंटरनेशनल म्यूजियम डे कब मनाया जाता है? 18 मई को मनाया जाता है। विश्व दूरसंचार और सूचना समाज दिवस कब मनाया जाता है? 17 मई को। इन सभी पॉइंट्स को मेरे साथ लिखते चलिए और समझते चलिए। अब आइए जानते हैं, यह जो दिवस है 24 मई को मनाया जा रहा है, राष्ट्रमंडल, राष्ट्रमंडल दिवस, जिसे हम कॉमनवेल्थ डे बोलते हैं, तो इसमें कौन-कौन से देशों के में मनाया जाता है? अफ्रीका, एशिया, प्रशांत, अमेरिका, इन सभी देशों में मनाया जाता है। भारत में राष्ट्रमंडल दिवस मनाया जाता है और इन देशों में भी मनाया जाता है। अब राष्ट्रमंडल दिवस की आपसे थीम पूछी जा सकती है। इसकी थीम है, ये है forging a sustainable and peaceful common future. क्या है? Forging a sustainable and peaceful common future, ये इसकी थीम है। दोस्तों, इसका लक्ष्य क्या है 2023 का? तो 2023 में राष्ट्रमंडल दिवस मनाने का यही लक्ष्य है, एकजुटता लाना और आपस में मानवता की भावना को बांटना। राष्ट्रमंडल की बात कर रहे हैं तो यहां पे सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को क्लियर करता हूं। कितने मेंबर हैं? 56 मेंबर हैं। पहली बात आपको क्लियर हो गई। अगर आपसे पूछा जाए तो राष्ट्रमंडल यहां पर अगर बात करें तो कभी ब्रिटिश साम्राज्य का राजा, ब्रिटिश साम्राज्य का यहां पे शासन था। ब्रिटिश साम्राज्य के जो उपनिवेश थे, हालांकि बहुत सारे देश उपनिवेश नहीं है, फिर भी वो मेंबर बने हैं। और 1931 में इसकी स्थापना हुई। हेडक्वार्टर कहां पर है? लंदन में इसका हेडक्वार्टर है। आइए चलते हैं चौथे प्रश्न पर। त्रिपुरा राज्य पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर हाल ही में कौन बने? Who has become the brand ambassador of Tripura state tourism? तो इसका सही उत्तर है यहां पर सौरभ गांगुली। क्या नाम है इनका? सौरभ गांगुली त्रिपुरा राज्य पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए। इमेज में आप देख रहे हैं दादा को, जो एक समय क्रिकेट के बहुत बड़े दादा थे, इन्हें प्यार से सब दादा बोलते हैं। यहां पे अन्य ऑप्शन को भी डिस्कस करते हैं तो ऑप्शन में लिखा था मैथिली ठाकुर, बिहार खादी का ब्रांड एम्बेसडर और बिहार स्टेट आइकन बनाया गया। प्रसून जोशी उत्तराखंड राज्य के ब्रांड एम्बेसडर, स्विट्जरलैंड के, स्विट्जरलैंड के फ्रेंडशिप एम्बेसडर वो है नीरज चोपड़ा। कौन है? नीरज चोपड़ा। ठीक है, अब त्रिपुरा सरकार क्यों इन्होंने ब्रांड एम्बेसडर बनाया, तो गांगुली की पॉपुलैरिटी इतनी ज्यादा है, ठीक है, और गांगुली की पॉपुलैरिटी के लिए इन्हें बनाया गया कि पर्यटन स्थलों को अपनी ओर खींचेंगे, लोग यहां पर चल के आएंगे। अब त्रिपुरा के बारे में यहां पर हम आपको सारी इंपॉर्टेंट जानकारी दें। सबसे पहले लोकेशन देखो त्रिपुरा का। पहली बात तो ये कि त्रिपुरा जो है बांग्लादेश से तीन ओर से घिरा हुआ है, ये पहली बात। और दूसरी बात ये कि इसकी सीमा असम से छूती है, ठीक है, और यहां पर एक और आपको देखना है मिजोरम, तो दो राज्यों के साथ इसकी सीमा छूती है और बांग्लादेश के साथ छूती है। आपसे अगर कैपिटल पूछी जाए तो आप बताएं इसकी कैपिटल है अगरतला, और चीफ मिनिस्टर हैं डॉक्टर माणिक साहा, गवर्नर है श्री सत्यदेव नारायण आर्य। और यहां पे बात करें 1972 में त्रिपुरा का गठन हुआ था राज्य के रूप में। और भी ब्रांड एम्बेसडर्स को देख लेते हैं, एम एस धोनी वाईकॉम 18 के ब्रांड एम्बेसडर हैं। श्रेया घोड़ावत सी चेंजेस क्लाइमेट की भारत की राजदूत हैं। सचिन तेंदुलकर सेवलॉन इंडिया के द्वारा इंडिया के सबसे पहले हैंड एम्बेसडर है। सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट को ध्यान से सुने और लिखते चले हमारे साथ। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। भारत ने किस देश को 20 से अधिक broad gauge locomotive diesel engine सौंपे हैं? India has handed over 20 broad gauge broad gauge locomotive diesel engine diesel engine to which country? तो इसका सही उत्तर होगा बांग्लादेश। इसका सही उत्तर क्या है? बांग्लादेश। भारत ने बांग्लादेश को 20 से अधिक broad gauge locomotive diesel engine सौंपे हैं। यहां पर आप देख पा रहे हैं ये डीजल इंजन भारत ने सौंप दिया, ले लो भैया, हमारी आपकी मित्रता इतनी अच्छी है। तो यहां पर आप 20 जो आप देख पा रहे हैं जिस प्रकार से ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है डीजल इंजन, तो ये सहायता की गई है भारत के द्वारा बांग्लादेश को। देखिए जो गॉज होते हैं ना, ये अलग-अलग होते हैं, जैसे नैरो गॉज होता है और मीटर गॉज होता है। जो ब्रॉड गॉज होता है वो पटरी की लेंथ के ऊपर डिपेंड करता है। तो जिस पटरी की लेंथ पांच फीट छह इंच होती है, सोलह सौ छिहत्तर मिलीमीटर होती है, उसे हम बोलते हैं ब्रॉड गॉज। ठीक है, इससे भारत और बांग्लादेश में क्या होगा? भारत और बांग्लादेश के बीच में रिलेशन बढ़ेगा। भारत बांग्लादेश को सहयोग दे रहा है क्योंकि बांग्लादेश को चाइना सहयोग दे रहा है, तो भारत काउंटर कर रहा है क्योंकि तुम मेरे भाई हो, चाइना के भाई नहीं हो। तो सहयोग बढ़ाने की दिशा में कदम उठाया गया है और भारत ने 20 ब्रॉड गेज लोकोमोटिव सौंप दिए हैं। दोस्तों इसका उद्देश्य यही है कि दोनों देश के बीच में यात्रा बढ़ सके, माल ढुलाई की मांग को पूरा किया जा सके। अब बांग्लादेश से रिलेटेड करंट अफेयर्स को लीजिए। अगर आपसे पूछा जाए कि 50 स्टार्टअप एक्सचेंज प्रोग्राम किसके बीच में शुरू हुआ, तो भारत और बांग्लादेश के बीच में। अगर आपसे पूछा जाए बॉर्डर हाट का उद्घाटन कहां पर हुआ, तो भारत और बांग्लादेश के बीच में सिलहट डिवीजन के भोलागंज में पहला बॉर्डर हाट का उद्घाटन हुआ है।
आइए नॉलेज फैक्ट्री में लेके चलता हूं। एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पहला महिला प्रीमियर लीग हुआ, तो फर्स्ट वीमेंस प्रीमियर लीग हुआ, रिवीजन करा देता हूं, यहां से एक दो नंबर पक्का है भैया। तो पहला क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए कहां पर हुआ पहला महिला प्रीमियर लीग, तो आप बोलेंगे महाराष्ट्र में हुआ और पहली बार हुआ था। विजेता कौन सी टीम बनी है? मुंबई इंडियंस बनी है। और कप्तान कौन है? हरमनप्रीत कौर है। ठीक है, उपविजेता कौन बने? तो दिल्ली कैपिटल्स, कप्तान मेग लेनिंग्स थे। पर्पल कैप जो सबसे ज्यादा विकेट लेता है उसे मिलता है, हेली मैथ्यूज। ऑरेंज कैप जो सबसे ज्यादा रन बनाता है, मेग लैनिंग्स। इसके अलावा emerging player of the year Yastika Bhatia थी। फाइनल मैच में player of the year Natalie Sciver Brunt थी। सबसे मूल्यवान खिलाड़ी हेली मैथ्यूज थी। सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको लिखते चलना है, पढ़ते चलना है। अब दोस्तों आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट सूचना कि Unacademy एप्लीकेशन पर अगर आप एसएससी की तैयारी करना चाहते हैं तो एसएससी के एग्जाम को क्रैक करने के लिए आपको एक कंप्लीट रणनीति चाहिए, तो 12 महीने का कोर्स आपको पांच हजार नौ सौ छत्तीस रुपए में मिल रहा है, जिसमें छह महीने आपको एडिशनल Discount यानी छह महीने एक्स्ट्रा मिलेगा। इसके अलावा 24 महीने का कोर्स आपको सात हजार छप्पन रुपए मिल रहा है, जिसमें छह महीने आपको और अतिरिक्त मिलेगा। आपको Code Use करना है तो और Discount मिलेगा, RAJACA10, ये Code Use करके आप इस पे एनरोलमेंट ले सकते हो। ये ऑफर केवल 22 से 26 मई तक है। ठीक है, इतने सारे बच्चों ने क्रैक किया है एसएससी के बहुत सारे एग्जाम Unacademy एप्लीकेशन पर। अभी ये बैच आज से शुरू हो रहा है, ऑल इंडिया रैंकर्स बैच और SSC CPO batch, ssc chsl batch, एक ही Subscription से सारे बैच ले सकते हो आप। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं अगला प्रश्न। हाल ही में किस देश के लेखक जॉर्जी गोस्पोडिनोव, इनको टाइम शेल्टर उपन्यास के लिए इंटरनेशनल बुकर प्राइज दिया गया। Which country writer Georgi Gospodinov has been awarded International Booker Prize for the novel Time Shelter? Most important question लिखिएगा। तो टाइम शेल्टर के लिए बुकर प्राइज मिला है, ये बुल्गारिया की हैं। अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों कि किस देश की हैं जॉर्जी गोस्पोड-, गोस्पोडिनोव, तो ये बुल्गारिया की हैं और इनके टाइम शेल्टर उपन्यास के लिए बुकर पुरस्कार मिला है। तो दोस्तों यहां पर आप इमेज में देख पा रहे हैं जॉर्जी गोस्पोडिनोव को, और इसका जो अनुवाद किया है एंजेला रोडल ने किया है, तो ट्रांसलेट किया है, तो ट्रांसलेशन किया है। राइटर है जॉर्जी गोस्पोडिनोव और इस साल का प्रतिष्ठित इंटरनेशनल बुकर प्राइज इन्हें मिला है।
एंजेला रोडल, मैंने आपको बताया इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन किया है और पहली बार किसी बुल्गारियाई उपन्यास को यह पुरस्कार दिया गया। बुल्गारिया की बात आ रही है तो कहां पर है? यूरोपियन कंट्री है बुल्गारिया। बुल्गारिया का पड़ोसी देश रोमानिया है, बुल्गारिया का पड़ोसी देश ग्रीस है, सर्बिया है, रिपब्लिक ऑफ नॉर्थ मैसेडोनिया है। दोस्तों यहां पे हम बात करें तो ये जो पुरस्कार है इन्हें जॉर्जी को यह पुरस्कार मिला है लंदन में। कहां पर मिला है? लंदन में पुरस्कार मिला है। पचास हजार की इनाम राशि मिली है जो लगभग इक्यावन लाख रुपए होती है। तो पचास हजार पाउंड, पचास हजार पाउंड बोले इक्यावन लाख भारतीय रुपयों में इसके बराबर होता है, जिसे वो एंजेला रोडल के साथ भी शेयर करें क्योंकि उन्होंने ट्रांसलेट किया है। अब भैया बात आ रही है अंतरराष्ट्रीय बुकर पुरस्कार की, तो उसके बारे में भी तो आपको डिटेल्स चाहिए। तो आप बताएंगे कि पहला सम्मान 2005 में मिला, इनाम राशि इक्यावन लाख रुपए, ठीक है। और अगर आपसे पूछा जाए क्यों दिया जाता है, तो यूके में जो प्रकाशित की गई जितनी भी उपन्यास हैं, जितनी भी फिक्शन है, वो पब्लिश की गई हैं, उसके ट्रांसलेशन के लिए दिया जाता है, जो इंग्लिश में ट्रांसलेट की जाती है, ठीक है, आयरलैंड और यूके के द्वारा। क्लियर है? अब याद है भैया तुमको 2022 की बात, जब भारत की लेखिका गीतांजलि श्री को मिला था रेत का मकबरा उपन्यास के लिए, याद है? अंग्रेजी में अनुवाद डेजी रॉकवेल ने किया था, याद रखना, पूछा जाएगा, फिर मत कहना सर बताया नहीं आपने। अगला प्रश्न आई देखते हैं, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का थर्ड एडिशन किस राज्य में शुरू हुआ? In which state the third edition of Khelo India University Games has started? तो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी तीसरा एडिशन यूपी में शुरू हुआ है। कहां पर? उत्तर प्रदेश राज्य में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का तीसरा एडिशन शुरू हो गया है, ठीक है। और ये 23 मई से शुरू हो गया है। इसमें 207 यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट करने वाली है। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी में वाटर स्पोर्ट्स को भी शामिल किया गया है, जो गोरखपुर के रामगढ़ में ताल झील में रोइंग प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी। अगर आपसे पूछा जाए कि पहला खेलो इंडिया गेम्स कब हुआ था, तो 2018 में हुआ था। इस बार खेलो इंडिया, देखो यूनिवर्सिटी गेम्स अलग है और खेलो इंडिया अलग है, इस बार खेलो इंडिया एमपी में हुआ है, ठीक है। कहां पर हुआ है? एमपी में हुआ है, और विनर था महाराष्ट्र। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी मतलब होता है यूनिवर्सिटी आप विश्वविद्यालयों के बीच में होता है, और इसका पहला संस्करण 2020 ओडिशा में हुआ था, दूसरा एडिशन 2022 में कर्नाटक में हुआ था, और पहला स्थान जैन यूनिवर्सिटी ने प्राप्त किया था, जो कि कर्नाटक की यूनिवर्सिटी है। क्लियर है? अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने कहा है इस साल के अंत तक वो राज्य से आसफा कानून हटा देगा? The chief minister of which state has said the AFSPA law will be removed from the state by the end of this year. तो आसफा कानून को हटाया जाएगा असम राज्य से, पूरी तरीके से हटा दिया जाएगा। तो असम राज्य के जो चीफ मिनिस्टर है उन्होंने कहा है हम आसपा को हटा देंगे और हम आपके दिमाग में आसपा का कॉन्सेप्ट डाल देंगे, ठीक है, बस सुनते जाना। तो देखिए असम के चीफ मिनिस्टर कौन है भैया? हिमंत बिस्वा शर्मा है। इन्होंने 2023 के अंत तक बोला है कि राज्य से हम आसपा को हटा देंगे और 2023 के अंत तक असम से पूरी तरीके से हम आसपा को वापस लेंगे, हमारा टारगेट है। अभी आसपा असम के आठ डिस्ट्रिक्ट में लागू है, ठीक है, असम के आठ डिस्ट्रिक्ट में लागू है और 1990 में पहली बार यह कानून लगाया गया था असम में, पहले पूरे राज्यों में था। और आसपा जो थी अब आठ जिलों में है। कहां पर है? आठ जिलों में है। और फिर उसके बाद क्या हुआ, लगातार इसका इस्तेमाल करता गया और राज्य छह छह महीने तक इसे बढ़ा दिया गया। आसपा की बात करें दोस्तों तो एक अप्रैल 2023 से अशांत क्षेत्रों में कमी आई है और आठ जिलों तक इसे सीमित किया गया। आसपा कानून केवल असम राज्य में नहीं था, देश के कई राज्यों में आसपा था, मणिपुर, त्रिपुरा, नागालैंड, इन सभी राज्यों में, और फिर धीरे धीरे बहुत सारे राज्यों से हटाया गया। अभी विशेष रूप से नागालैंड, मणिपुर, जम्मू कश्मीर में आपको आसपा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आसपा जो है, अगर आपसे पूछा जाए तो आसपा का फुल फॉर्म क्या होता है? Armed force special protection act, जो कि 1958 में पारित हुआ था। इस कानून के तहत जो हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस होते हैं उनको बहुत मजबूत ताकत मिल जाती है, बहुत महत्वपूर्ण ताकत मिल जाती है, वो किसी को भी गिरफ्तार कर सकते हैं बिना किसी वारंट के। और इसके अलावा वो बल का भी प्रयोग कर सकते हैं जहां भी अशांति फैलती है, ये पावर होती है। आइए देखते हैं नेक्स्ट है, गनीमत सेखों ने आईएसएसएफ विश्व कप में कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है और यहां पर आपको बताना है कि गनीमत सेखों ने कौन सा व्यक्तिगत मेडल अभी जीता है। तो गनीमत सेखों ने यहां पर रजत पदक जीता है, यानी सिल्वर मेडल जीता। कौन सा मेडल जीता है? सिल्वर मेडल, ठीक है। तो दोस्तों भारत भारत ने पहली बार, जो कि कजाकिस्तान में मैच आयोजित किया गया अल्माटी में, अंतरराष्ट्रीय शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन में महिला स्किट में दो वरिष्ठ व्यक्तिगत पदक जीते हैं। तो गनीमत सेखों ने सिल्वर मेडल जीता है और उनका अब ये दूसरा व्यक्तिगत विश्व कप पदक है। वहीं पे अभी यहां पर इमेज में आप देख पा रहे हो, इनका नाम है दर्शना राठौर, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है और इनका ये पहला प्रदर्शन था। आईएसएसएफ 1907 में स्थापित हुआ है, डिफरेंट टाइप्स की शूटिंग चैंपियनशिप का आयोजन करता है, जिसके अध्यक्ष हैं लुसियाना रोसी और हेडक्वार्टर कहां पर है? जर्मनी म्यूनिख में हेडक्वार्टर। आज का आखिरी प्रश्न आप सभी के सामने, भारत ने प्रवासन गतिशीलता, साझेदारी और ग्रीन हाइड्रोजन के क्षेत्र में किस देश के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं?
India has signed agreement with which country in the field of migration, mobility, partnership and green hydrogen? तो भारत ने ऑस्ट्रेलिया के साथ हाल ही में यहाँ पर मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग इतने सारे क्षेत्रों में साइन किए हैं। आप सभी को पता है कि जो भारत के प्रधानमंत्री हैं वो ऑस्ट्रेलिया के दौरे में गए हैं। ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर कौन है? एंथनी अल्बनीस। और दोनों के बीच में द्विपक्षीय बैठक को लेकर के समझौता ज्ञापन आदान प्रदान किया गया है। मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग होता क्या है? कुछ ऐसे एग्रीमेंट होते हैं जो भविष्य में पूरे होते हैं, तुरंत नहीं होते। दोनों मिलकर के पार्टियाँ बोलती हैं कि हम इन इन क्षेत्र में काम करेंगे भविष्य में। ऐसा कोई लीगल बाइंडिंग नहीं कि बस करना ही है, है ना, करना ही है, ऐसा कुछ भी नहीं है, बस करेंगे, ऐसी बात होती है एमओयू में। क्लियर है? चलो तो भैया देखो, हम आप लोगों को हर सब्जेक्ट का एमसीक्यू सीरीज लाए हैं, है ना। और अभी जो पॉलिटी का वो खत्म होने वाला है, क्योंकि इसका चौदहवां लेक्चर आज है, जो कब होता है? दोपहर तीन बजे होता है। तो भैया अगर आप पढ़ना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है और उसको क्लिक करो और ज्वाइन करो, ठीक है। और आपको देखिए ये कल की रैंकिंग है, ये फ्री क्लास है पूरी तरीके से। श्वेता, शिवा, अंजलि, निधि, दीपक, मनोज, नीतू, ये सारे लोग टॉपर हैं कल की क्लास के। जब आपको लिंक क्लिक करोगे तो आप डायरेक्ट चले जाओगे। आज का टॉपिक पार्लियामेंट है और जब आप चले जाओगे तो डायरेक्ट ओपन हो जाएगा। अगर नहीं होता तो RAJACA10 लिख देना, बस फ्री में लग जाएगा। चलो अब ट्रिपल आर सीरीज आ गई है भैया, यहाँ पर हम repeat recall revise current affairs को देखेंगे, ठीक है। तो भारत ने किस देश के साथ पहली मैत्री पाइपलाइन का उद्घाटन किया? तो कहाँ पे किया भाई? ये बांग्लादेश के साथ किया। आगे देखते हैं किस राज्य में पहली बार इलेक्ट्रिक ट्रेन चलेगी? तो ये कहाँ चलेगी? मेघालय में। कहाँ चलेगी? मेघालय में। वैश्विक आतंकवाद 2023 के अनुसार आतंकवाद में सबसे ज्यादा प्रभावित देश कौन सा है? तो यह है अफगानिस्तान। कौन सा है? अफगानिस्तान। भारत इसमें तेरहवें स्थान पर है। Bharat petroleum corporation limited BPCL के सीईओ हाल ही में किसे नियुक्त किया गया? तो बीपीसीएल के सीईओ अगर आपसे पूछा जाए तो बताएँगे आप, ये हैं जी कृष्ण कुमार। क्या नाम है इनका? जी कृष्ण कुमार। हाल ही में राजस्थान में कितने नए जिलों का गठन हुआ? तो भैया अभी अभी 19 जिलों का गठन हुआ है। अब टोटल जिलों की संख्या यहाँ पे 50 हो गई है। कितनी हो गई है? 50 हो गई है। दोस्तों अब यहाँ पर हम रिवीजन करेंगे, जो कल का करंट अफेयर्स आपने पढ़ा है उसका रिवीजन करेंगे। वर्ल्ड रैंकिंग में दुनिया का नंबर वन जेवलिन थ्रोअर कौन बने हैं? तो हमारे नीरज भैया बने। कौन से भैया? नीरज भैया, ठीक है। रेयाना बरनावी किस देश की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री हैं जो अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पे पहुँच गई हैं? कहां की हैं? सऊदी अरब की हैं। चार लोग जा रहे हैं इनके साथ, इनको मिला के, है ना, पांचवा नहीं बोलना। छिहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा ये कहाँ पर आयोजित हो रही है? कहाँ पर हो रही है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में हो रही है।
गृह मंत्री अमित शाह जनगणना भवन का इन्होंने उद्घाटन किया। कहां किया? न्यू दिल्ली में किया। अल मोहद अल हिंदी 2023 ये जो नौसेना अभ्यास है भारत और किस देश के बीच में आयोजित किया जाता है? तो भारत और सऊदी अरब के बीच में। केरल विधानसभा भवन की रजत जयंती समारोह का उद्घाटन किसने किया है? तो इसका उद्घाटन किसने किया है? जगदीप धनखड़, भारत के उपराष्ट्रपति। भारतीय क्रिकेट टीम का नया किट स्पॉन्सर किसे बनाया गया है? तो यह है Adidas. Odisha chief minister Naveen Patnaik has inducted how many new minister in his cabinet? तो तीन नए मंत्री इन्होंने इंडक्ट किए हैं। शरत बाबू का हाल ही में निधन हो गया, यह कौन थे? तो शरत बाबू अभिनेता थे। विश्व कछुआ दिवस, भैया कल मैं थोड़ा खरगोश हो गया था और ये कछुआ हो गया था, ठीक है, नहीं मैं कछुआ सच में हो गया था। 21 मई मैंने बता दिया था, गलत है, 23 मई है, है ना, जल्दबाजी में। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, आज का सवाल भी आ गया क्या? हाँ, त्रिपुरा राज्य पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? कमेंट बॉक्स पे जल्दी जल्दी बता देना उत्तर। लूसेंट स्टैटिक जीके में आज डे सेवन है, थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस करते हैं। एक तरफ से पूरी इंडियन ज्योग्राफी खत्म कर रहे हैं। ये बताओ ये वाला इनिशिएटिव कैसा लगा आप लोगों को, सच सच बताना, ठीक है, ठीक है। तो दोस्तों यहां पर देखो, पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपसे पूछा जा सकता है वो है अदम का पुल किसे कहा जाता है? तो भारत में है रामेश्वरम, आप सभी को पता है, और रामेश्वरम, रामेश्वरम के पास है धनुषकोडी, और श्रीलंका में है तलैया मन्नार, श्रीलंका में तलैया मन्नार, और इसके बीच में समुद्र में डूबी हुई कोरल रीफ है, प्रवाल द्वीप है, इसे हम अदम का पुल कहते हैं। पूछा जाए बता देना। अब यहां पर हमने भारत का समान परिचय खत्म कर लिया था, अब भारत का भौतिक स्वरूप पढ़ेंगे। सेकेंड चैप्टर है वो है भारत का भौतिक स्वरूप। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत में कितने प्रतिशत हाई माउंटेन रेंजेस हैं, ऊंची ऊंची पर्वत श्रेणियां हैं, तो 10.7 परसेंट, जिनकी ऊंचाई 2135 मीटर या उससे अधिक है। अगर आपसे पूछा जाए 305 मीटर से लेके दो, 2135 मीटर की ऊंचाई वाली कितनी पहाड़ियां हैं, तो 18.6 परसेंट है। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत में सबसे ज्यादा किसका हिस्सा है, तो भारत में सबसे ज्यादा प्लेन है, 43 परसेंट विस्तृत मैदान का विस्तार है। हिमालय का प्रादेशिक विभाजन को पढ़ लेते हैं, तो देखिए हिमालय जो है पंजाब हिमालय, कुमायूं हिमालय, नेपाल हिमालय और असम हिमालय में बटा हुआ है। जो पंजाब हिमालय है वो इंदस और सतलुज रिवर के बीच में है, जो कुमायूं हिमालय सतलुज और काली रिवर के बीच में है, और काली रिवर और तीस्ता नदी के बीच में नेपाल हिमालय है, और तीस्ता नदी और दिहांग के बीच में असम हिमालय है। ठीक है, जो पंजाब हिमालय उसकी लंबाई 560 किलोमीटर है, कुमायूं 320 किलोमीटर है, नेपाल 800 किलोमीटर है और असम 720। सबसे बड़ा नेपाल हिमालय है।
अब भैया संगम पीरियड को पढ़ लेते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, ध्यान से सुनना, नहीं बनता तो कोई बात नहीं, सीखना, सीखने आए हो ना, गलती आज करोगे एग्जाम में नहीं करोगे, और ये सब नहीं पढ़ के जाओगे एग्जाम में एक्सीडेंट हो जाएगा, नंबर नहीं आएंगे, सिलेक्शन नहीं होगा। लाल चेर के नाम से प्रसिद्ध वह चेर शासक कौन था जिसने कड़गी पत्नी के मंदिर का निर्माण कराया था? तो लाल चेर के नाम से प्रसिद्ध था शेन गुट्टन, शेन गुट्टवन। नेक्स्ट है, तमिल का गौरव ग्रंथ जीवक चिंतामणि किससे रिलेटेड है? तो तमिल का जो गौरव ग्रंथ है जीवक चिंतामणि, ये जैन से रिलेटेड है। तमिल भाषा के शिल्पाधिकरम और मणि मेखलाई इस नाम का जो गौरव ग्रंथ है किससे रिलेटेड है? तो ये बुद्धिज्म से रिलेटेड है, बौद्ध धर्म से। इनमें से कौन संगम युगीन व्याकरण रचना सर्वाधिक महत्वपूर्ण थी? तो ये थी तोलकापियम। तोलकापियम व्याकरण रचना सबसे इंपॉर्टेंट थी। इनमें से राजवंश में किसका उल्लेख संगम साहित्य में नहीं हुआ है? तो संगम साहित्य में किस राजवंश का उल्लेख नहीं हुआ? चेर का हुआ है, चोला का हुआ है, है ना, और पांड्या का। छोला लिख दिया, हमारा कंटेंट राइटर भी अजब गजब है, छोला पसंद है उसको। तो इसका राइट आंसर है कदम, ठीक है। संगम युग में उरैयूर किसके लिए विख्यात है? जो उरैयूर था संगम युग में वो महत्वपूर्ण किसका केंद्र था? मसालों का, कपास का, विदेशी व्यापार का। तो ये कपास के व्यापार का महत्वपूर्ण केंद्र था। तोलकापियम पूछा ही अभी मैंने, अब नहीं बताओगे, गलत बताओगे तो बहुत पिटाई होगी। तो तोलकापियम ग्रंथ ये व्याकरण और काव्य से रिलेटेड है। धार्मिक कविताओं का संकलन कुरल किस भाषा में? तो धार्मिक कविताओं का संकलन कुरल आपको याद रखना है, ये तमिल भाषा में। किस संगम युगीन राज्य के संरक्षण में तीन संगमों का आयोजन किया गया? Under the patronage of which confluence a state were three Sangam organise? तो ये पांड्या, इसका राइट आंसर है पांड्या। पांड्या संगम, पांड्या जो थे उसी के संरक्षण में तीन संगमों का आयोजन किया गया, ठीक है। किसने उल्लेख किया है कि नंदों ने अपना कोष गंगा की धारा में छिपा रखा था? ये किसने उल्लेख किया है? तो इसने मामूलनार, मामूलनार इन्होंने उल्लेख किया था, नंदों ने अपना जो कोष है, अपना जो ट्रेजर है वो गंगा की धारा में छिपा के रखा है, ठीक है। दोस्तों कल का टॉपिक पढ़ लेना, वर्ल्ड डैम्स, इससे क्वेश्चन होंगे, इसके बारे में आप पढ़ के आना, देखना, पढ़ के आना और टेस्ट देना, ठीक है। दोस्तों 25 मई का करंट अफेयर्स का टेस्ट देते हैं, कितने अच्छे से पढ़े हो आइए देखते हैं, कितना कंसंट्रेट होके पढ़े हो आइए देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, एलआईसी के चेयरमैन कौन नियुक्त हैं? एलआईसी के चेयरमैन सिद्धार्थ मोहंती बने हैं। हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन है? हॉकी इंडिया के अध्यक्ष हैं दिलीप टिर्की।
क्या नाम है? दिलीप टिर्की। यहां दिलीप टिर्की लिख देना, ठीक है। आगे बढ़े, पीटी उषा ओलंपिक, भारतीय ओलंपिक संघ के। केंद्रीय शिक्षा मंत्री कौन है? तो केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 अनुराधा राय को किस भाषा में दिया गया? तो अनुराधा राय जी को अंग्रेजी भाषा में दिया गया। ज्ञानपीठ पुरस्कार 2021 किसे दिया गया? 2021 की बात कर रहा हूं, तो 2021 ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है दामोदर मोजो। किसको मिला है? दामोदर मोजो को। नेक्स्ट है या नीलमणि फूकन 2020, हाँ दामोदर मोजो। नेक्स्ट है राष्ट्रमंडल राष्ट्रों की संख्या कितनी है? तो इसका राइट आंसर है 56। बिहार खादी का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? तो बिहार खादी का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? मैथिली ठाकुर। मोहम्मद शहाबुद्दीन किस देश के हाल ही में प्रेसिडेंट बने हैं? तो बांग्लादेश के। प्रथम महिला प्रीमियर लीग का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो पहली महिला प्रीमियर लीग महाराष्ट्र में आयोजित हुई। तो भैया कैसा लगा क्लास जरूर बताना कमेंट बॉक्स पर, ठीक है। और क्या क्या चाहते हो टॉपिक वो भी बताना, और जो भी दुविधा समस्या पढ़ाई से रिलेटेड, ठीक है, पैसा रुपए नहीं मांगने का है ना, पढ़ाई से रिलेटेड जो भी समस्या है वो बताना, और हम आपके प्रश्नों का उत्तर देंगे यूट्यूब के माध्यम से, इंस्टाग्राम के माध्यम से, टेलीग्राम के माध्यम से। तो दोस्तों टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, rajaguptacurrentaffairs, जहां पर आपको उसकी रेगुलरली पीडीएफ मिल जाएगी। तो दोस्तों सेशन पसंद आया हो अपने सभी दोस्तों को शेयर करिएगा, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा। और क्या, बस कल मिलते हैं सुबह छह बजे इसी जोश इसी ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुद से बोलना है जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, और मेहनत करते रहेंगे। माता पिता का सपना पूरा करने के लिए दिन रात एक कर देंगे।